हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे U I T twenty league का मैच नंबर जो आठवां आठवां मैच खेला जाएगा दुबई और अबू दुबई का बीच। दुबई और अबू दुबई का बीच जो मुकाबला होगा वो होगा आठ बजे पीएम में, यानी इंडियन समय अनुसार रात को समय आठ बजे। रात को समय आठ बजे खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच या बैलेंस पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन को रखना चाहिए, कौन सा बैट्समैन सेफ बैट्समैन रहेगा, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे देना चाहिए, या और ऑलराउंडर से बैलेंस पिच रहेगा तो कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे देना चाहिए, कौन सा बैट्समैन है जो अच्छा परफॉर्म करता है, कौन सा बैट्समैन है जो फ्लॉप होता है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। और ये भी बताएंगे हेड टू हेड मुकाबले कितने खेले हैं, ग्राउंड पर कितने मुकाबले हुए हैं और बैटिंग फर्स्ट करने वाले कितने जीते हैं, बैटिंग सेकंड करने वाले कितने जीते हैं, साथ ही साथ यूनिक कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन रहेगा, ड्रीम कार्ड का रिक्सी प्लेयर के रूप में कौन रहेगा, रिसेंट के मैच के अनुसार किसे अच्छा एवरेज है, कौन सा अच्छे बैट्समैन है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से देखिए सैम बिलिंग अच्छे खासे रिकॉर्ड है, लेकिन खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। रेजुराज इस टीम का अगेंस्ट दो मुकाबले खेल कर आया है, रिसेंट के पांच मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबले में दो में अर्धशतक लगा कर आया है, बीस पच्चीस पंद्रह रन मार कर आया है, यानी ये फ्लॉप्स होने वाला बैट्समैन नहीं है, इसलिए असेंबलिंग एबी दुबई में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर ये अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा, ये भी ओपनर है, दो मैच खेला है, अच्छे स्कोर किया है। यहाँ पर देखिए रिसेंट के मैच में अच्छे स्कोर किया है, एक में फ्लॉप्स हुआ है, एक में अच्छे खासे स्कोर किया है। ये दो बैट्समैन अपनी टीम में जरूर रखिएगा। और चैलेंज खेलेगा या अरविंद खेलेगा, इन सब में से एम प्रेजेंट खेलेगा तो इन सब में से अच्छा रिकॉर्ड है, ये टैलेंटेड है ये सब। लेकिन यहाँ पर बैलेंस पिच है तो बैलेंस पिच में ज़्यादातर बैट्समैन को नहीं बॉलर को सपोर्ट मिलता है। उससे पहले मैं पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैलेंस पिच है, गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर 150 बनेगा। Venue Dubai international cricket stadium Dubai में खेला जाएगा। दुबई का इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट। और यहाँ पर कुल मिलाकर चौरानवे मुकाबले खेले गए हैं। चौरानवे मुकाबले में से चौवालीस जो है बैटिंग फर्स्ट करने वाले जीते हैं, फिफ्टी जो है बैटिंग सेकंड करने वाले जीते हैं। ध्यान रखिए कि जो टीम टॉस जीतेगा वो बॉलिंग करने का फैसला लेगा, क्योंकि सेकंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा अच्छे माना जाता है। सेकंड इनिंग में जो जो टीम बैटिंग किया है वही मैच जीता है। इसका मतलब है कि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने में से विकेट गिरने का चांस है। और यहाँ पर हाई स्कोर के बात करें तो 200 बना है, लो स्कोर के बात करें तो 55 पर वाला आउट हो चुका है। इस तरह से पूर्ण रूप ना तो बैटिंग है, पूर्ण रूप ना तो बैलेंस है, यानी बैलेंस पिच है, ना तो बॉलिंग है ना तो बैटिंग है, बैलेंस पिच है। तो आपको भी बैलेंस पिच के हिसाब से टीम बनाना होगा। यहाँ पर देखिए वार्नल का खास प्रदर्शन नहीं है, 20-25 रन मार के जा रहा है, ठीक ठाक उम्मीद इनसे लगा सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन परसेंट हाई है। रिसेंट के मैच में काफ़ी फ्लॉप्स होता है। रोमल पावर ठीक ठाक है, पार्ट टाइम बॉलिंग करेगा, ध्यान से सुनिए, रोमल पावर ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकता है, अच्छे खासा है। ईवल्स का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन ये टॉस होने के बाद ये भी डिसाइड करिएगा कि बैटिंग ऑर्डर कितने में आएगा इसके। अब इन सब में से कोई नहीं खेलेगा, अभी लाइनअप में फिलहाल के लिए नाम नहीं, शामिल नहीं है। एम गर्ग का लाइनअप में नाम शामिल है, इसलिए टैलेंट भी है, अच्छे खासे बैट्समैन है। इसे मैं अपनी टीम में वार्नल को रखने के बाद देखिए तीन बैट्समैन मैं ले लिया हूँ, तीन बैट्समैन के बाद दो विकेट कीपर लिया हूँ। अब ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आर्मिटन खेलेगा तो अपनी टीम में जरूर रखिएगा, अच्छे खासे बॉलर है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा है। डी ओ एस अच्छे खासे हैं, हर कोई इमाद सामी के साथ जाएगा, लेकिन अच्छा खासा है। अब देखिए आप लोग को यहाँ पर इमाद हुसैन के संग सुनील नारायण और जेसन होल्डर के साथ जा सकते हैं और सिकंदर राजा। ये पांच ऑलराउंडर को आपको जरूर रखना है, क्योंकि आप भी जानते हैं बैलेंस पिच में ज़्यादातर ऑलराउंडर परफॉर्म करता है। अब बॉलर सेक्शन में आइए, दी चेमरा को आप अपने टीम में रखिएगा। और मेरा जो इम्पोर्टेंट बॉलर है अभी भी छूट रहा है, इसलिए मैं विकेट कीपर में से ड्रॉप कर कर बॉलर पर फोकस दूंगा। लेकिन टॉस होने के बाद देखिए यहाँ पर ज़्यादातर बैट्समैन का अच्छे प्रदर्शन नहीं है और ज़्यादातर बॉलर का भी नहीं है। और दो बॉलर है, एक जेल होता है ना, एक डी चेमरा है, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा। यहाँ पर देखिए मैं एक जो है विकेट कीपर में से एक को लिया है रोहित कवलकर, और यहाँ पर मैं उसके जगह एक और बॉलर लूँगा चिमरा। अब नेक्स्ट करता हूँ, सात चार का कॉम्बिनेशन बन गया है। दोनों टीम पहली बार खेला है, दोनों टीम पहली बार भिड़ेगा इस ग्राउंड पर। यहाँ पर दो बॉलर लिए हैं, दो बॉलर लेने के बाद देखिए मैं यहाँ पर पांच ऑलराउंडर लिए हैं। पांच ऑलराउंडर लेने के बाद देखिए मैं यहाँ पर तीन बैट्समैन ले लिए हैं। तीन बैट्समैन में से देखिए एक विकेट कीपर लिए हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन, हर कोई सिकंदर राजा के साथ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी जाएगा, क्योंकि रिसेंट के फॉर्म अच्छे खासे हैं। और वाइस कैप्टन इसे सुनील नारायण को मेरे हिसाब मैं दूंगा कैप्टन और वाइस कैप्टन कुछ यूनिक। मैं डी चेमरा को कैप्टन दूंगा डी चेमरा को मैं कैप्टन दूंगा, वॉइस कैप्टन के रूप में मैं इसे डी वाइल्स को दूंगा। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। देखिए मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूँ। अगर आप लोग ग्रैंड लीग का सेव टीम बनाते हैं तो बना सकते हैं। ये मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूँ, इसलिए मैं ज़्यादातर ना तो बैट्समैन लिया हूँ, ना ज़्यादातर बॉलर, ना ज़्यादातर विकेट कीपर। मैं बैलेंस टीम के हिसाब से टीम बनाया हूँ। कैप्टन जो है डी चेमरा को दिया हूँ, वॉइस कैप्टन डी ओएस को दिया हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।